Hello friends, government job genuine notification channel पर आपका स्वागत है। सो friends, आज हम इस वीडियो में जानेंगे म्यूजिक में आप करियर बनाना चाहते हैं तो आप कैसे करियर बना सकते हैं, या फिर आप govt job लेना चाहते हैं म्यूजिक में, अगर आपका संगीत में इंटरेस्ट है और आप संगीत से रिलेटेड कोई govt job लेना चाहते हैं तब आपको कौन-कौन से कोर्सेज करने होंगे, किस तरह से आप ले सकते हैं। वैसे म्यूजिक में करियर बनाने के लिए कोर्सेज की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आप govt job लेना चाहते हैं तब आपको कोर्सेज की ज़रूरत पड़ती है, आपको कोर्सेज करने होते हैं, उसके बाद ही आप govt job के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सो, इस वीडियो में हम जानेंगे कौन-कौन से कोर्सेज हैं आपकी क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंगली, एंड साथ ही हम जानेंगे top institute कौन-कौन से रहेंगे जहां से आप ये कोर्स कर सकते हैं एंड फीस क्या रहेगी। सो, ये जानकारी हम इस वीडियो में जानेंगे। तो अगर आप म्यूजिक फील्ड में अपना करियर बनाना चाहते हैं, वीडियो को एंड तक देखिएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। बेल आइकन को प्रेस करने से आपको नोटिफिकेशन टाइम से मिलेगा जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूंगी। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो, सबसे पहले हम जानेंगे म्यूजिक में कौन-कौन से कोर्सेज हैं, कितने टाइप्स के कोर्सेज हैं जिनको आप कर सकते हैं आपकी क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंगली, और साथ ही आप govt job ले सकते हैं। देखिए, वैसे तो ये एक तरह का हुनर होता है, टैलेंट होता है, इसमें किसी भी तरह के कोर्स की ज़रूरत नहीं होती है। अगर आप इसमें अपना करियर बनाना चाहते हैं, इंडस्ट्री ज्वाइन करना चाहते हैं, आप विदाउट किसी डिप्लोमा सर्टिफिकेट या कोर्सेज के अलावा आप ये कोर्स इसमें अपना करियर बना सकते हैं। लेकिन आती है बात govt job की। govt job अगर आप लेना चाहते हैं तब आपको यहाँ पर क्वालिफिकेशन आपकी होनी चाहिए, आपके पास डिप्लोमा सर्टिफिकेट या जो भी कोर्सेज हैं आपके पास होना चाहिए, तभी आप गवर्नमेंट सेक्टर में जॉब इससे ले सकते हैं। सो अभी हम देखेंगे कौन-कौन से कोर्सेज हैं। तो इसमें सर्टिफिकेट कोर्सेज अवेलेबल हैं, डिप्लोमा कोर्सेज भी अवेलेबल हैं, डिग्री भी आप कर सकते हैं या पीजी आप करना चाहते हैं पीजी कर सकते हैं, या डॉक्टरल डिग्री भी आप इसमें ले सकते हैं। सो इसमें हर तरह के कोर्सेज अवेलेबल हैं, सर्टिफिकेट से लेकर के डॉक्टरल डिग्री तक। ठीक है, अब ये डिपेंड करता है कि आपकी क्वालिफिकेशन क्या है, आप अपनी क्वालिफिकेशन या फिर आप कितना टाइम दे सकते हैं, कितना ड्यूरेशन का कोर्स आप कर सकते हैं, ये इस पर डिपेंड करता है। ठीक, सो अब हम देखते हैं क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंगली। अगर आप after 10th करना चाहते हैं, आप सिर्फ 10th पास हैं और आप कोर्स करना चाहते हैं म्यूजिक में, तब आप सर्टिफिकेट इन म्यूजिक या सर्टिफिकेट इन इंस्ट्रूमेंट या डिप्लोमा इन म्यूजिक में आप कर सकते हैं। इसके अलावा after 12th भी आप bachelor of music, BA in music या बीए ऑनर्स म्यूजिक या बीए ऑनर्स शास्त्रीय संगीत में आप कर सकते हैं। सो आप after 10th certificate courses and diploma courses कर सकते हैं एंड after 12th आप डिग्री कोर्सेज जो बैचलर कोर्सेज रहते हैं वो आप कर सकते हैं। वहीं अगर आप ग्रेजुएशन की बात करना चाहते हैं, आफ्टर ग्रेजुएशन आप master of music, MA music या एमफिल म्यूजिक कर सकते हैं। सो इसमें मास्टर डिग्री जो कोर्सेज हैं वो भी अवेलेबल हैं, आप इसमें पीजी भी कर सकते हैं।
एंड साथ ही डॉक्टर डिग्री यानी आपने पीजी कर लिया, जैसे हम अदर जो कोर्सेज करते हैं, पीजी कोर्सेज करते हैं, उसके बाद हम पीएचडी कर लेते हैं, उसी तरह से म्यूजिक में भी पीएचडी होती है। और आप आफ्टर पीजी यानी मास्टर ऑफ म्यूजिक या एमए म्यूजिक या एमफिल करने के बाद आप पीएचडी इसमें कर सकते हैं। अब हम जानेंगे इंस्टीट्यूट या यूनिवर्सिटीज़ के नेम जिनसे आप ये कोर्स कर सकते हैं। वैसे आपके नज़दीक जो भी है वहाँ से आप कर सकते हैं। तो यहाँ पर कुछ मैं आपको नेम आपको बताऊंगी। University of Mumbai department of music and Bengal music college Kolkata, Devi Ahilya Vishwavidyalaya Indore, IPS academy school of fine art and music and Raja Mansingh Tomar music and arts university Gwalior. So ये कुछ इंस्टीट्यूट हैं, यूनिवर्सिटीज़ हैं जहां से आप ये कोर्सेज कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे कोर्स फीस की। कोर्स की फ़ीस क्या रहती है, तो इनमें ज़्यादा फीस नहीं लगती है, फिर भी एक हम एवरेज देखेंगे क्योंकि कॉलेज पर डिपेंड करता है। एक एवरेज लेकर चलेंगे और एवरेज अगर हम देखें तो 2000 या 20,000 से लेकर के आपका 1 लाख तक। 2000 ये मैं आपको सर्टिफिकेट कोर्सेज का बता रही हूँ, सर्टिफिकेट जो कोर्सेज रहते हैं उनके बेस पर एक एवरेज बता रही हूँ। 2 से 5 तक आपका या 10 तक आपका सर्टिफिकेट कोर्स होता है और ओवरऑल अगर हम सभी कोर्सेज का एवरेज देखें तो 2000 से लेकर के 1 लाख तक का ये कोर्स आपके रहते हैं। अब ये डिपेंड करता है कि आप कौन सा कोर्स करते हैं, certificate course, diploma course, bachelor degree, PG या फिर आप डॉक्टर डिग्री ले रहे हैं, ठीक है। सो ये साथ ही डिपेंड करेगा कॉलेज पर, आप किस कॉलेज से कर रहे हैं, स्टेट वाइज भी थोड़ा बहुत अंतर हो सकता है कम ज़्यादा फीस में। अब अगर हम जॉब की बात करें तो आप सबसे ज़्यादा जो पसंद की जाती है या फिर गवर्नमेंट सेक्टर में जो जॉब है वो है स्कूल में टीचर। आप टीचर बन सकते हैं म्यूजिक फील्ड में। टीचर के लिए वैकेंसीज निकलती हैं, सेंट्रल स्कूल्स में वैकेंसीज आती हैं हर जगह। अभी तो प्राइवेट सेक्टर में, प्राइवेट स्कूल में भी music teacher के लिए वैकेंसीज निकलती हैं, तो आप इसमें टीचर बन सकते हैं। ओके Friends, सो ये जानकारी थी म्यूजिक में करियर बनाने के लिए कौन-कौन से कोर्सेज हैं, किस तरह से आप जॉब ले सकते हैं, फीस क्या रहेगी, इंस्टीट्यूट कौन से रहेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो या हेल्पफुल रहा हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, Friends एंड relatives के साथ शेयर भी कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। बेल आइकन को प्रेस करने से आपको notification टाइम से मिलेगा जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूंगी। Thank you.